Subscribe कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल बटन को ताकि आप मेरी आने वाली वीडियो देख सकें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिजीत। आज की वीडियो में मैं आपको bougainvillea के प्लांट को कटिंग से ग्रो करने का बहुत ही आसान और सिंपल प्रोसेस बताने वाला हूँ। साथ ही साथ इस वीडियो में मैं आपको ग्रोथ का update भी दूंगा। तो ये जो bougainvillea plant होता है, समर का हैवी ब्लूमर प्लांट होता है। ये वैसे तो परमानेंट प्लांट है, लेकिन ये समर में इतनी ज़्यादा ब्लूमिंग करता है कि इन पे पत्तियों से ज़्यादा आपको फूल दिखाई देंगे। ये किसी भी तरह के पॉट में ग्रो हो जाते हैं, चाहे आप इनको चार इंच के पॉट में लगाएं, चाहे बारह इंच के पॉट में, चाहे ज़मीन में लगाएं। ये बहुत ही अच्छा ग्रोथ करता है। आप इनको बेल का लुक भी दे सकते हैं, क्योंकि ये क्रीपर वाइन की तरह ही ग्रो करते हैं। आप इनको चाहें तो ट्री का लुक दे सकते हैं कटिंग पिटिंग करके। और इसके अलावा आप इनकी कटिंग बहुत आसानी से लगा सकते हैं। तो अभी समर का मौसम चल रहा है, अगर आप समर में लगाते हैं तो इनकी कटिंग के लिए कुछ बातें ध्यान रखनी होती है। कटिंग लगाने के बाद इनको शेडी एरिया प्रोवाइड करना पड़ता है, थोड़ा सा इनको कवर करना पड़ता है पॉलीथीन वगैरह से। तो देखिए मेरे जो जितने भी bougainvillea के ये जो प्लांट आप देख रहे हैं, ये सब मैंने कटिंग से ही ग्रो किए थे और कितनी हैवी ब्लूमिंग करते हैं। और सिर्फ और सिर्फ बारह इंच के पॉट में लगे हुए प्लांट जो हैं बहुत अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं। तो इनको लगाना बहुत ही आसान होता है। इस वीडियो में आपको मैं कटिंग ग्रो करने का प्रोसेस ही बताने वाला हूँ। तो कटिंग लगाने के लिए सबसे अच्छा मौसम जो होता है वो बारिश का होता है या विंटर का होता है। तो अभी बारिश स्टार्ट होने वाली है कुछ दिनों में, फिर उसके बाद आप इनकी कटिंग बहुत आसानी से लगा सकते हैं। अभी आप समर में भी इनकी कटिंग अगर लगाना चाहें तो लगाते वक्त आपको ध्यान रखना है, इनको शेडी एरिया में रखना है, इनको पॉलीथीन से कवर करना है। तो देखिए मेरे पास कितने सारे bougainvillea के ब्यूटीफुल ब्लूमिंग करते हुए प्लांट हैं। ये सब मैंने कटिंग से ही ग्रो किया था और देख सकते हैं इस पर कितने ज़्यादा अच्छे फ्लावर आते हैं। तो बहुत ही सुंदर और बहुत ही हैवी ब्लूमर प्लांट होता है ये और बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। ये आपको रोड के किनारे, डिवाइडर पे कहीं भी मिल जाएगा। आपको ध्यान रखना है, अगर आप bougainvillea से जल्दी फ्लावर लेना चाहते हैं तो जिस ब्रांच में फ्लावरिंग हो चुकी हो या फ्लावर हो रहा हो उसी ब्रांच को कट करके लाइए और मैच्योर ब्रांच लीजिए जो कि अच्छे से ग्रो हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने bougainvillea की कितनी ढेर सारी cuttings ली हैं और इनकी जो हाइट है वो लगभग आठ से दस इंच के आसपास है। इससे ज़्यादा बड़ी कटिंग मत लीजिएगा, बहुत आसानी से इस तरह की मैच्योर ब्रांच आप लगा सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं। तो देखिए इसी तरह की आपको इतनी मोटाई वाली जो कटिंग है वो लेना है। आप इससे पतली भी मैच्योर ब्रांच ले सकते हैं, बस वो मैच्योर होना चाहिए, बिल्कुल ब्राउन होनी चाहिए, इससे पतली भी चलेगी। तो देखिए मैंने इनके निचले जो सिरे हैं उनको टेढ़ा टेढ़ा कट किया है, 45 डिग्री पे कट किया है, ताकि हमें पता चल सके ऊपर का हिस्सा कौन सा है, नीचे का हिस्सा कौन सा है। आप इनकी राउंड शेप में भी ब्रांच को कट कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि 45 डिग्री पे कट करें। तो इनके लिए जो सॉइल मिक्स ले रहा हूँ उसमें 30 परसेंट गोबर की खाद, 50 परसेंट सॉइल और 20 परसेंट सैंड वाला सॉइल मिक्स लिया है, जिसमें बहुत आसानी से हमारी कटिंग लग जाएंगी। तो चलिए हम इनकी कुछ cuttings को इस पॉट में लगा के आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए जो हमारा 45 डिग्री वाला नीचे का पोर्शन है वो मैंने देखिए मिट्टी के अंदर लगा दिया है और लगभग हम कटिंग का लगभग वन थर्ड हिस्सा जो है बाहर रखेंगे, बाकी सारा हिस्सा अंदर की ओर रखेंगे। तो इस तरह से हमें सारी कटिंग को लगाना है। तो यानी तीन में से दो भाग जो है मिट्टी के अंदर रहेगा, एक भाग ऊपर निकला रहेगा, ताकि जो कटिंग का मॉइस्चर है वो हमेशा बना रहे। आपको ध्यान रखना है इस टाइम समर का टाइम है तो कटिंग लगाते वक्त बहुत सारी सावधानी रखना है, क्योंकि समर के टाइम में इनसे जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाता है, इसलिए हमें पन्नी का यूज़ करना पड़ेगा। मैंने ये जो कटिंग लगाई थी ये मैंने जाड़े के मौसम में लगाई थी, इसलिए ये अब बहुत अच्छे से ग्रो हो चुकी हैं। तो देखिए इनको इस तरह से मैं सबको लगा दे रहा हूँ और जितनी कटिंग लग जाएंगी फिर उनको बाद में बारिश के मौसम में इनको रिपोर्ट कर लेंगे। देखिए कटिंग को लगाने के बाद इनको हाथ से कुछ इस तरह से आप दबा के सेट कर दीजिए ताकि ये जो कटिंग है वो इधर उधर हिले ना, अच्छे से वो एक जगह फिक्स हो जाए। बार बार कटिंग हिलने से भी क्या होता है, इनकी रूट सही से नहीं बन पाती है। तो देखिए हमने इतनी सारी कटिंग लगा दी एक पॉट में और इसी तरह हमने दूसरे पॉट में भी इसी तरह कटिंग लगाई है, क्योंकि हमारे पास ढेर सारी कटिंग थी तो हमने दो पॉट में ही सारी कटिंग लगाई है और जो जो कटिंग चल जाएगी उनको हम रिपोर्ट कर लेंगे। तो इन्हें हम अच्छे से पानी दे देंगे। पानी आपको पहली बार ढेर सारा देना है ताकि बॉटम से पानी अच्छे से निकल जाए और हमारा जो कटिंग है उसको अच्छे से नमी मिल जाए। और ध्यान रखना है मिट्टी को बिल्कुल ड्राई नहीं होने देना है, हल्की सी नमी बना के रखना है, बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग भी नहीं करनी है, आपको बस नमी बना के रखना है जिससे कटिंग को मॉइस्चर मिलता रहे। और अगर विंटर के सीज़न में आप कटिंग लगा रहे हैं तो डायरेक्ट सनलाइट वाली जगह पे रखिए, और समर में लगा रहे हैं तो किसी दीवार की शेड में या किसी शेड वाली जगह पे रखिए जहाँ इनको हल्का रोशनी मिलता रहे। कटिंग को लगाए आज पूरे 50 दिन हो चुके हैं और देख सकते हैं हमारी बहुत सारी जो कटिंग है उन्होंने ग्रोथ स्टार्ट कर दी है। कुछ ने काफ़ी अच्छी ग्रोथ स्टार्ट की है, कुछ ने थोड़ी धीमी ग्रोथ स्टार्ट की है, लेकिन देख सकते हैं सब में कुछ ना कुछ ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। तो हमारी काफ़ी सारी cuttings जो हैं वो चल गई हैं और कुछ cuttings ऐसी भी हैं जो नहीं चली हैं। इसीलिए जब भी bougainvillea की कटिंग लगाएं तो कई सारी कटिंग लगाएं जिनमें से कुछ ना कुछ कटिंग अगर नहीं भी चलती है तो कुछ ना कुछ जो, जो चल जाएगी तो आपके प्लांट रेडी हो जाएंगे। जैसे कि ये देखिए इसमें कुछ कटिंग अभी थोड़ा-थोड़ा ग्रोथ कर रही हैं, लेकिन मोस्टली कटिंग जो है उन्होंने बहुत अच्छा ग्रोथ लेना शुरू कर दिया है। तो अभी कुछ दिनों में बारिश आ जाएगी, आप बारिश के मौसम में कटिंग को लगाइए और खुली जगह पे रखिए, क्योंकि क्या होता है जब आप शेड वाली जगह पे रख देते हैं तो कटिंग जो है धीमे धीमे ग्रो करती है और फिर उसके बाद अचानक से धूप में आके स्ट्रेस में आ जाती है। देखिए कुछ cuttings और भी मैंने छोटी-छोटी लगाई हैं, लेकिन इस तरह की मेच्योर कटिंग ही आपको लेनी है, चाहे पतली ले रहे हो चाहे मोटी ले रहे हैं। देखिए मैंने पतली पतली कटिंग भी ली है, लेकिन उनको मेच्योर लिया है, वो ब्राउन है, बिल्कुल डार्क कलर की हैं। तो ऐसी कटिंग क्या है अच्छे से ग्रो हो जाती है। देखिए ये भी एक मैंने कटिंग लगाई थी पॉट में, जो कि जिसका मेरे पास बहुत बड़ा सा प्लांट है। देखिए ये भी बहुत अच्छा कटिंग ग्रो होने के बाद इसमें फ्लावरिंग भी आ रही है। जैसा कि मैंने बताया कि आप मैच्योर ब्रांच लीजिए जिसमें पहले से फ्लावरिंग हो रही हो या फ्लावरिंग कर रहा हो प्लांट, तो ऐसी कटिंग लगाते ही जब कटिंग आपकी ग्रो हो जाएगी तो उसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग मिलेगी। एक बोनसाई लुक भी आप देख सकते हैं प्लांट को। तो देखिए चार इंच के पॉट में कितनी अच्छी फ्लावरिंग मिल रही है। ऐसा इसीलिए क्योंकि हमने मेच्योर प्लांट से ब्रांच लिया था। ये देखिए ये मेरा एक मैच्योर प्लांट है, इसी से मैंने ब्रांच लिया था और ग्रो किया है। तो बहुत आसानी से ये ग्रो हो जाते हैं और फिर उसके बाद उसमें फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो जाती है। bougainvillea की कटिंग को लगाया आज पूरे 65 डेज़ हो चुके हैं और देखिए हमारी जो कटिंग धीरे धीरे ग्रो कर रही थी उनमें भी अब अच्छे से ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि पानी बहुत ज़्यादा नहीं रखना है। देखिए मेरा जो पॉट है उसमें बिल्कुल वेल ड्रेन सॉइल मिक्स है, पानी अच्छे से निकल जाता है और नमी भी हल्की हल्की बनी रहती है। तो देखिए इस वाले पॉट में जो मैंने कटिंग लगाई थी उसके कुछ प्लांट जो हैं कितने बड़े बड़े नई नई ब्रांचेस देना शुरू कर दिए हैं। तो बहुत आसान है, bougainvillea को फ्री में लगा सकते हैं आप। Bougainvillea की कटिंग को लगाए आज पूरे 80 डेज़ हो चुके हैं। देखिए हमारी जो कटिंग है, कुछ cuttings की जो ब्रांचेस हैं वो बहुत ज़्यादा बड़ी-बड़ी हो गई हैं और कुछ-कुछ cuttings जो हैं नई-नई ब्रांचेस दे रही हैं। तो धीरे-धीरे करके कुछ cuttings जो है पहले ही अच्छे से ग्रो करने लगती हैं, कुछ कटिंग जो है थोड़ा टाइम ज़्यादा ले लेती हैं। तो धीरे-धीरे करके सारी कटिंग अच्छे से चल जाती हैं। तो देखिए हमारी लगभग चार पाँच कटिंग चल गई हैं। मैंने लगभग आठ दस कटिंग लगाई थी जिनमें से पाँच छः कटिंग में ग्रोथ दिख रहा है। कुछ कटिंग ऐसी भी हैं जो बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं की हैं, लेकिन जो कटिंग ग्रोथ ना करे लास्ट टाइम तक तो फिर उसको बाद में हम निकाल के हटा देंगे। बाकी जितनी भी ग्रो कर रही हैं उनको हम अच्छे से लगे रहने देंगे, ग्रोथ करने देंगे। देखिए इसमें फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है। कटिंग को लगाए आज पूरे 90 डेज़ हो चुके हैं। देखिए हमारी जो कटिंग है वो बहुत अच्छे से ग्रो कर रही हैं। तो ये देखिए नई नई ब्रांचेस आ रही हैं और कुछ कटिंग जो ऐसी भी हैं, देखिए कुछ कटिंग ग्रो होने के बाद पत्तियां देने के बाद भी ड्राई हो गई हैं। तो इसका रीज़न ये हो सकता है कभी-कभी टेम्परेचर फ्लक्चुएट होता है तो अचानक से घटने बढ़ने के कारण कुछ cuttings ख़राब हो जाती हैं। तो आप इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में cuttings लगाइए ताकि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा कटिंग ग्रो होगी, ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट तैयार हो जाएंगे। जैसा कि मेरे पास आप देख सकते हैं, ये देखिए कटिंग से लगाया हुआ मेरा ये भी प्लांट है। देखिए बहुत अच्छे से ये भी फ्लावरिंग करने लगा है। तो मेरी जितनी भी कटिंग चल गई हैं मैं इनको बारिश के टाइम में रिपोर्ट करूंगा, अभी नहीं रिपोर्ट करूंगा जब तक कि इनमें रूट बाउंडिंग नहीं हो जाती है, अच्छे से इनके रूट्स खूब अच्छे से डेवलप ना हो जाए। देखिए इनमें फ्लावरिंग भी हो रही है, इसका मतलब है प्लांट हमारा बहुत अच्छे से चल गया है। तो देखिए जितने भी मेरे पास bougainvillea के आप प्लांट देख रहे हैं ये सब मैं कटिंग से ही लगाया हूँ और बहुत आसानी से आपको रोड के किनारे कहीं भी कटिंग मिल रही है। आप कटिंग को कट कर लीजिए, आपको बस एक सही तरह की कटिंग का चुनाव करना है जिसमें मेच्योरिटी हो, जिसमें फ्लावरिंग आ रही हो, तो आपका प्लांट बहुत आसानी से चल जाएगा, फ्लावरिंग करेगा। तो बहुत आसान है इसको लगाना, इनका बोनसाई बनाना, इन पे ग्राफ्टिंग करना बहुत आसान सा प्रोसेस है। बस आपको टाइम और मौसम का ध्यान रखना है। मौसम बहुत बड़ा ज़रिया होता है इनको ग्रो करने का, तो आपको सही नॉलेज होना चाहिए। तो सबसे अच्छा जो टाइम होता है वो विंटर का, बारिश का होता है कटिंग लगाने का। गर्मी में भी कटिंग लग जाती है, लेकिन 50-50 चांसेस इनके होते हैं ख़राब होने के भी, चलने के भी। तो अभी देखिए टेम्परेचर गर्मियों में लगभग 48 तक पहुंच जा रहा है, तो इतने बड़े टेम्परेचर पे जो हमारा जो bougainvillea है उसकी कटिंग कहीं ना कहीं ड्राई भी हो सकती है, इसलिए थोड़ा सा वेट कर लीजिए। टेम्परेचर जैसे ही डाउन हो, बारिश का मौसम है, आप कटिंग को लगा लीजिए, आपको बहुत आसानी से कटिंग मिल जाती है इनकी। तो ये वीडियो मेरा कैसा लगा आपको, मैंने आपको सारा डिटेल दिया, बहुत आसान होता है कटिंग लगाने का, बिल्कुल सिंपल सा प्रोसेस बताया। कोई भी आपको कटिंग लगाने के बाद जब bougainvillea चल जाए तो कोई भी आपको इसमें ऊपर से केमिकल फर्टिलाइज़र नहीं देना है, नहीं तो जो कटिंग चली है वो भी हो सकता है उनकी छोटी-छोटी जो ब्रांचेस हैं या इनकी नई रूट्स हैं वो गल सकती हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और जब रूट बाउंड हो जाए तब इनको रिपोर्ट कर लीजिए, फिर जब वो अच्छे से ग्रो होने लगें तो फिर उनके बाद उसको फर्टिलाइज़र आप दे सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, take care and bye bye.